हेलो फ्रेंड्स, जो ये दूसरा मैं प्रीवियस पेपर सॉल्व करा रहा हूँ ये उसका सेकंड पार्ट है। इस सेकंड पार्ट में जो हमने क्वेश्चन कर लिए हैं उसके आगे के क्वेश्चन हम सॉल्व कराने जा रहे हैं। तो 26 को स्टार्ट करते हैं। 26 क्वेश्चन में क्या करा है, एक्स वाई जेड तीन फ्रेंड हैं, उनमें जिसमें एक्स उम्र में सबसे बड़ा है, उससे छोटा वाई है और सबसे छोटा उससे छोटा जेड है। एक्स वाई से दो वर्ष और जेड से पाँच वर्ष बड़ा है। एक्स जो है वो वाई से दो वर्ष और एक्स जो है वो जेड से पाँच वर्ष बड़ा है। वर्तमान में एक्स और जेड की उम्र का योग, करंट में एक्स प्लस जेड जो है उनका योग वाई की पाँच वर्ष पूर्व यानी कि वाई माइनस पाँच साल पहले जो आयु थी उससे तीन गुने के बराबर था, गुना तीन के बराबर था। वाई की वर्तमान आयु बतानी है हमें, वाई बताना वाई की क्या होगी वैल्यू। ये जो यहाँ तक इसमें रामकथा दी हुई थी इसका कोई मतलब नहीं है, सिर्फ फ्रस्ट्रेट करने के लिए है, क्वेश्चन को घुमाने के लिए है। आप इतनी देर में लग जाएंगे एक्स बड़ा है, वाई छोटा है, जेड ये है, ये कुछ नहीं है। क्वेश्चन पहले पूरा पढ़ना भी है। अब हमसे वाई की वैल्यू पूछी उसने, पूरी इस इक्वेशन को वाई में कन्वर्ट कर लो। वाई में कैसे करेंगे, एक्स की जगह पे वाई प्लस टू लिख दो, जेड की जगह पे क्या लिख सकते हैं हम, जेड की जगह पे क्या लिख सकते हैं हम, जेड इज इक्वल टू, यहीं से सॉल्व कर लेते हैं, z is equal to x minus पाँच इधर हो जाएगा, और एक्स की जगह पे क्या लिख सकते हैं हम, वाई प्लस टू, तो z is equal to y plus two minus five. तो इसमें दोनों को सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे क्या जाएगा, वाई माइनस तीन हम यहाँ पे लिख सकते हैं, वाई माइनस तीन बराबर तीन वाई, तीन के अंदर गुना कर दे रहा हूँ, तीन वाई माइनस पाँच तिया पंद्रह, यहाँ पे दोनों का हो जाएगा टू वाई, देखिए क्या बचेगा, minus one is equal to तीन वाई माइनस पंद्रह, इधर लेके आएंगे तो यहाँ पे बचेगा माइनस वाई, इसको उधर ले जाएंगे तो यहाँ पे हो जाएगा माइनस पंद्रह प्लस वन, यहाँ पे आ जाएगा चौदह, माइनस से माइनस कट जाएगा, जब हम इसको घटा देंगे तो माइनस चौदह, तो वाई की ए वैल्यू जो आ गई वो आ गई चौदह। तो क्वेश्चन को बिल्कुल भी घुमाना नहीं है, कुछ भी नहीं करना, बहुत ही आसान तरीके से सोल्व हो जा रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें तीन डाइस हमारे सामने दिए हुए हैं, कंफ्यूज नहीं होना है कैसे करना है, बहुत सारे अलग अलग तरीके होते हैं। एक स्टैंडर्ड तरीका मैं ये बता देता हूँ, हमें कोई भी दो डाइस पकड़ लेने हैं जिसमें से एक फेस कॉमन हो, पकड़ लिए। इसमें से अगर जो हम इन दोनों को पकड़ेंगे तो हमें इसमें ई और डी दो कॉमन दिख रहे हैं, तो इसलिए मैंने बताया जिसमें एक फेस कॉमन हो वो वो वाला डाइस हम पकड़ लेंगे। इसमें हमें दिख रहा है बी कॉमन है और बी कॉमन है। घड़ी से क्लॉकवाइज जाएँगे, घड़ी से क्लॉकवाइज जाएँगे। यहाँ पे लिख लेते हैं बी डी ई और आगे क्या आ रहा है? बी ए सी। अब इससे हमें क्या पता चलता है? ये दोनों एक दूसरे के विपरीत हैं, अपोजिट हैं, ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट हैं, यानी कि ई जो है एफ अक्षर के विपरीत में नहीं आएगा। और वैसे भी जहां जिस डाइस में एफ दिख रहा है और उसके साथ में दो वर्ड दिख रहे हैं वो तो उसके अपोजिट में कभी भी आएंगे ही नहीं, तो ई ऐसे एलिमिनेट हो जाता है। अब हमें पता है ए और डी, ए नहीं आएगा क्योंकि ए के अपोजिट में डी है, हमें सी का पता है क्योंकि सी अपोजिट में है ई के, बचा क्या B, B is the right answer. नीचे देख लेते हैं, सीमेंट घर तथा सेतु के सही संबंध दिखाने हैं। सीमेंट घर सेतु, अब मैं ये कह सकता हूं कि ये सीमेंट है, इससे घर बनते हैं, इससे सेतु बनते हैं, ठीक है। पर एक चीज देखिए आपने कि सीमेंट के घर और सेतु जो बन रहे हैं बस सीमेंट से ही बनते हैं, नहीं, इसमें तो यही कह रहा है ना कि सीमेंट से ही घर और सेतु बन रहे हैं, बिल्कुल गलत। देखिए सीमेंट बाहर कर दिया हमने, सेतु कर दिया, घर कर दिया, ये तो बिल्कुल भी नहीं बनता। ये वाला देख लेते हैं, इसमें क्या कह रहा है, ये सीमेंट है, ये बीच वाला सीमेंट हो सकता है, ये घर और ये सेतु हो सकते हैं, यानी कि कुछ घर लकड़ी के भी बने हो सकते हैं, कुछ घर सीमेंट के भी बने हो सकते हैं और कुछ घर हमारे लोहे के भी बने हो सकते हैं, आयरन के, ठीक है। सेम ब्रिज के साथ भी यही कंडीशन है। और सीमेंट से खाली घर और ब्रिज ही नहीं बनते, कुछ और भी चीज़ बनी, विद्यालय बना हुआ हो सकता है या कोई भी अदर चीज़ बनी हुई हो सकती है। तो मेरे हिसाब से जो या फिर जो राइट आंसर है वो सी है। इसमें तो यहाँ पे कटा हुआ दिखा दिया है तो ये तो कोई लॉजिक ही नहीं बनता। निम्नलिखित में लुप्त पद ज्ञात करना है, 300, ठीक है, उसके बाद दे दिया 100, फिर 180 और फिर 270, 370। ये तो बहुत ही आसान सा दिख रहा है मेरे को लगने में, देखने में। देखिए प्लस सेवेंटी कर दिया है, प्लस एट्टी कर दिया है, 180 हो गया है, सीधे सीधे दिख रहा है बिल्कुल सामने, कोई कंफ्यूजन ही नहीं है। 90 कर दिया है, अब सीधे सीधे क्या करेंगे, इसमें हम 100 कर देंगे तो 370 जो है हमारा ए राइट आंसर बन जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है, नेक्स्ट में बोला एक आदमी पूरब दिशा से 2 किलोमीटर चलता है, पूरब दिशा में, पूरब दिशा में चलता है, मैंने बताया था पूरब किधर होगा, पूरब इधर होगा, पूरब चलता है 2 किलोमीटर, फिर दक्षिण दिशा की तरफ घूम के 4 किलोमीटर चलता है, इससे थोड़ा सा ज़्यादा हो जाएगा, 4 किलोमीटर चलता है, फिर पूरब दिशा की ओर घूमकर 1 किलोमीटर चलता है, बंदा फिर 1 किलोमीटर चल गया, इसका थोड़ा सा आधा हो जाएगा 2 का। पूरब दिशा की ओर घूमकर 1 किलोमीटर, उसके बाद वह उत्तर दिशा की तरफ 8 किलोमीटर चलता है, यानी कि 4 तो ये है और फिर आगे एग्जैक्ट 4 गया, 8 किलोमीटर हो गया।
क्लियर है? इसके बाद वह उत्तर दिशा में आठ किलोमीटर चलता है। अब वह अपनी प्रारंभिक स्थिति से स्थिति से कितनी दूर है? मैंने बताया था कल क्वेश्चन कराते में कि अब ये पाइथागोरस प्रमेय लगेगा, जो हम कई बार करा, मैंने समझा चुका हूँ मतलब कैसे करना है अब इसको। दो और एक, ये टोटल डिस्टेंस कितनी हो जाएगी? दो ये है और एक आगे है तीन, ये कितनी हो जाएगी? चार, ठीक है। जब ये दो और ये चार हो जाएगी तो अब हम इसका स्क्वायर जो करेंगे, मान लो ए बी सी, तो ए बी का स्क्वायर इज इक्वल टू दो का स्क्वायर, दो का स्क्वायर कितना आ जाएगा? दो नहीं तीन, सॉरी तीन का स्क्वायर प्लस जो वर्टिकल है वो हमारा कितना है? चार का स्क्वायर, ठीक है। अब दोनों को ऐड करेंगे ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, स्क्वायर रूट करेंगे तो पाँच हमारा आंसर आ जाएगा। तो इसमें जो आंसर है हमारा ये वाला राइट आंसर हो जाएगा। चलिए next question thirty one, zero point one का स्क्वायर करना है वर्क, जो इसका वर्ग होगा आप कर लेना, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इजी है, कुछ ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है ये सवाल, आप इजीली कर सकते हैं। जीरो वन है, सॉरी जीरो वन का जब स्क्वायर करेंगे तो इसकी जो वैल्यू आएगी जीरो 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 वन, ठीक है, जीरो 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 तीन बार वन, तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा हमारा डी। इसमें से लुप्त पद बताना है एच आई सी डी, और यहाँ पे क्या आएगा एटी नाइन, और यहाँ पे कुछ, तो ये न्यूमेरिक अल्फाबेट को न्यूमेरिक में कन्वर्ट किया हुआ, तो सीधी सी बात है एच आई किस किस पोजीशन पे आते हैं हम वो देख लेते हैं, आठ और नौ, क्लियर। उसके बाद यहाँ पे कितना आ रहा है, आठ और नौ, एट्टी नाइन आ रहा है, एट्टी नाइन आ रहा है यहाँ पे, और आगे आ रहा है थ्री एंड फोर, तो थर्टी फोर आ रहा है सामने आंसर, क्लियर। चलिए आगे देख लेते हैं, इन दोनों की वैल्यू एट और नाइन पे आती है ना, ये थ्री एंड फोर पे आता है, सिंपल है। और वैसे भी सीरीज भी देख सकते हैं एच आई सी डी, मतलब इसमें भी कोई डिफरेंस नहीं है कि कॉमन है, एक दूसरे की तरह ही मैच कर रहे हैं, तो इसका आंसर जो होगा थर्टी फोर आ जाएगा। नेक्स्ट देख लें, साधारण गुणा के एक प्रश्न में एक बच्चे ने दोनों संख्याओं के अंकों को आपस में उलट दिया और फिर गुणा किया। यह पता किया गया कि गुणनफल एकदम वही था जो मूल संख्याओं का गुणनफल होता है। वे मूल संख्याएं कौन सी हैं? कुछ नहीं करना, कोई लॉजिक नहीं लगाना, सीधे सीधे आप क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करके और उनके रिवर्स करके फिर से कर लेंगे सॉल्यूशन। इसका जो स्ट्रेटेजी है वो ये है, सबसे पहले जो है हम सबसे छोटे जो डिजिट लगेगी हमको, हम उसको सॉल्व करेंगे ऑप्शन में, जिससे कि हमारा समय बच जाए और क्या पता वही हमारा आंसर निकल जाए। तो हम तेरह और बासठ का करते हैं, तो तेरह और बासठ, छः दो अठारह सात, एट ज़ीरो सिक्स, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, अब इन दोनों को हम आपस में रिवर्स कर लेते हैं। जब रिवर्स करेंगे थर्टी वन और दूसरा कितना हो जाएगा twenty six, thirty one twenty six, छः छः आ गया, मैच कर रहा है, अठारह छः छः ज़ीरो सात और एक आठ। बिल्कुल सही जवाब मिल गया हमें आसानी से। टाइम वेस्ट कम होगा, कैलकुलेशन शार्प करनी है हमने, मैंने बताया भी था पहले, तो डायरेक्टली हमारा आंसर बहुत जल्दी और आसान तरीके से आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, thirty four. Eight four six one seven nine two five के सभी अंकों को बाईं ओर से दाईं ओर अवरोही क्रम में लगाया जाए तो कितने अंकों का स्थान अपरिवर्तित रहेगा? पढ़िए इसको। वन टू थ्री नहीं है, फोर है, फाइव है, सिक्स है, सेवन है, एट है, नाइन है। अवरोही क्रम में नाइन से लगा दो, nine eight seven six five four three नहीं है, टू वन। अब टू यहीं पे है, टू यहाँ पे है, बाकी सब डिस्टर्ब हो गए हैं, सब डिस्टर्ब हो गए हैं, सब डिस्टर्ब हो गए हैं, तो दो अपरिवर्तित रहेगा। तो थर्टी फोर का नेक्स्ट क्वेश्चन, एक पर्वतारोही ने अपने जीवन का एक बटे चार समय बढ़ई के रूप में, एक बटे पाँच समय नायक के रूप में, एक बटे तीन प्रधान प्रबंधक के रूप में और तेरह वर्ष बूढ़े लोगों की संस्थान में बिताया। पर्वतारोही की वर्तमान आयु क्या है? उसकी हमें वर्तमान आयु बतानी है कि उसकी जो करंट एज है वो क्या है। क्वेश्चन में कुछ भी नहीं है, हमें सीधे सीधे क्या करना है, हमको ये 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 जोड़ लेना है। उसकी वर्तमान आयु मेरे तरफ से ये है, एक मान लिया, एक्स मान लो, जो मन करे यार वो मान लो, एक मान लिया मैंने, उसकी वर्तमान आयु एक है, तो उसने एक में से कितनी आयु अलग अलग तरीके से जी है, पहले उसको ऐड कर लेते हैं, जोड़ लेते हैं सीधे सीधे। साठ एलसीएम आ जाएगा, पंद्रह बारह बीस, ऐड करते हैं इसको, कितना आएगा, seven forty seven upon sixty आ गया। अब हमें ये पता है ये इसकी एज जो है इसने अलग अलग तरीके से जी थी, ये वो है, तीनों मैंने ऐड कर दिए। मैं कह रहा हूँ करंट एज इसकी वन है, तो मैं इसको वन को इस पूरी में से घटा लेता हूँ। अगर जब मैं वन को पूरे में से घटा लेता हूँ तो ये जो तेरह आएगा ना, ये तेरह वो हिस्सा आ जाएगा जो भी ये इस एक में से घटाने के बाद ये पूरा हिस्सा मैं घटाऊंगा तो जो बची हुई एज का हिस्सा आएगा, यानी कि एक में से उसने एक्स जो है कभी बड़ाई बन के, कभी नायक बन के और कभी प्रबंधक बन के गुजारी, तो मैंने क्या किया, इसको जोड़ के इसको टोटल में से घटा दिया, तो जो एज बची वो उसने हमको बता रखी है कि वो तेरह वर्ष है। तो बस मैं वही कर रहा हूँ, एक में से इसको घटा रहा हूँ। जब मैं इसको घटाऊंगा तो यहाँ पे आ जाएगा sixty, sixty minus forty seven, तीन तेरह साठ, तेरह बटे साठ आ जाएगा, यानी कि एक बराबर है तेरह बटे साठ। और हमें बताया हुआ है इसने कि नहीं, ये तो तेरह के बराबर है, एक नहीं है ये, मतलब एक में से जो घटाने के बाद बचा वो तेरह बटे साठ उसकी ज़िंदगी बची, वो तेरह के बराबर है। तो एक बराबर हो गया, साठ को ऊपर ले जाएंगे, तेरह से तेरह कट जाएगा, तो एक बराबर हो जाएगा हमारा सीधे सीधे साठ के। तो आंसर जो जाएगा हमारा डी आ जाएगा।
अंकित बलवंत से अधिक धनी है, चेतन अंकित से अधिक धनी है। चलिए इसको डायरेक्ट फॉर्म करते हुए चलते हैं जैसा जैसा वो बोल रहा है, ठीक है। उसने बोला है, सबसे पहले बोला किसने, अंकित। अंकित जो है वह ओवर पे सबके पे क्वेश्चन के ऊपर लिख रहा हूँ। अंकित जो है वो चेतन से ज़्यादा धनी है, चेतन से ज़्यादा धनी है, क्लियर। अब उसने बोला चेतन अंकित से अधिक धनी है, अंकित बलवंत से अधिक धनी है, सॉरी अंकित जो है वो बलवंत से, ठीक है, बलवंत से ज़्यादा धनी है। आगे बोला है उसने अंक, चेतन अंकित से अधिक धनी है, यानी कि चेतन अंकित से ज़्यादा धनी है, बिल्कुल करेक्ट, यही बनाया मैंने। चेतन से दिनेश चेतन से भी है, भाई साहब ये दिनेश है, ये कोई दिनेश जी हैं, दिनेश ये चेतन से भी धनी है। समीर इन सब में सबसे धनी है। एक और करेक्टर आ गए समीर, वो क्या है, वो इन सबसे ज़्यादा मालदार है। तो अब इसने पूछा सबसे कम धनवंत कौन है, भाई साहब बल क्या है, बलवीर, बल बलवंत जो भी है, बलवंत, बलवंत करके जो है ये सबसे कम धनी है। ए जो है हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अब इसमें बताना है ए से शुरू किए गए, ए से शुरू होकर जेड तक की अंग्रेजी वर्णमाला के बाद वाले आधे अक्षरों को यदि उल्टे क्रम में लिख दिया जाए तो बाएं से छठे अक्षर के दाएं पड़ने वाला चौदहवां अक्षर होगा। कुछ भी नहीं है सवाल में, दाएं बाएं करके कर दिया है। अब आदमी कंफ्यूज होता रहे, जिसको होना है और जिसको समझ में आ गया वो कर लेगा। इसने क्या लिखा है, आधों को तो रिवर्स लिख दिया है, ठीक है, आधों को रिवर्स लिख दिया है। उसके बाद इसने हमसे पूछ लिया है कि अब उसके ये दाएं बाएं करके ये बताओ। अब या तो आप पेपर में याद रखोगे तो ठीक है, नहीं तो के एल यहाँ तक पता है हमें, एम तक मिडिल हो जाता है, एम के बाद आ जाता है हमारा रिवर्स लिखना है तो Z Y X W V U T S, ऐसे इससे ज़्यादा जरूरत नहीं पड़ेगी। उसने बोला है आधे, अब उसने लिखा है कि तो बाएं से छठे, एक दो तीन चार पाँच छः अक्षर के दाएं, इसके दाएं यही हो गया ना यार, दाएं पड़ने वाला चौदहवां अक्षर। अब यहाँ से चौदहवां, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, चौदह अक्षर होगा। यार क्यों इतना टाइम वेस्ट करने के लिए ऐसे क्वेश्चन बना रहे हैं, चलो कोई नहीं। अगर जो आप एम तक याद रखेंगे ना कि एम तक कितने अक्षर होते हैं, तेरह, ठीक है, तेरह के बाद, सॉरी तेरह नहीं होते, ठीक है, तेरह के बाद जो भी हमने आगे जोड़ने होंगे ना वो इजी हो जाएँगे, पर हमें ये परफॉर्म ऐसे ही करना पड़ेगा ये बी सी डी लिख के, क्योंकि थोड़ा सा कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है तो ईजी रहेगा हमारे लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, उसमें क्या कह रहा है। कैट से F W F D W बना है, उसके बाद आई जी जेड से क्या बनेगा ये पूछ लिया। अब आपको थोड़ा सा इजी क्वेश्चन है ये, C D E F D E F तीसरा आ गया, A B C D T U V W दो के बाद आ रहा है। Same A F G H I W को चेक कर लेते हैं, डब्लू डब्लू आ रहा है, X Y W W X Y और जेड, दो के बाद जेड आ जाएगा। क्लियर है, वैसे हम दो का पैटर्न फॉलो किया तो आई जी जेड से आई से आ जाएगा एल और जी से जे आ जाएगा, जी एच आई जे, और जेड से हमारा आ जाएगा जेड ए बी सी। ठीक है, एल जे सी जो है मेरे हिसाब से बना L J C D answer हो जाएगा। नीचे चार शब्द दिए गए हैं, पहले और दूसरे शब्द में वही संबंध है जो तीसरे और चौथे में है। ठीक है, अब हमें प्रीवियस और लास्ट भरना है। समय घड़ी में होता है, घड़ी घड़ी समय घड़ी में होता है, घड़ी दोनों में आ रही है, क्लियर है। सूर्य में नहीं होता, दिन में नहीं होता, एलिमिनेट हो गए। थर्मामीटर ऊष्मा नहीं तापमान देखता है। सी जो है राइट आंसर हो जाएगा। चलिए चालीस चालीसवां क्वेश्चन है, नीचे दिए गए विकल्पों में से प्रश्नवाचक चिन्ह को भरिए। प्रश्न भरना है, मछली सॉरी पक्षी जो है और मछली है और हवा है और आगे क्या होगा, यानी कि पक्षी हवा में उड़ता है, मछली कहाँ पानी में, पानी यानी कि जल आंसर हो जाएगा। नौका में नहीं चलती, कार में नहीं चलती, हवा में तो चलती नहीं है। नीचे दिए गए तीनों, नीचे में से तीन किसी मायने में एक जैसे हैं, तीन सेम है और एक अलग है, वो हमें एलिमिनेट करना क्या है। C D D E F, F यहाँ पे होना चाहिए था, जी और एच रिवर्स आ गया, आर एस टी यू और वी, एल एम एन, ये गलत हो सकता है, यही हो सकता है मतलब answer J K L M N, clear है। V W X Y Z मतलब ये सबसे डिफरेंट है तो ये आंसर है। V W X Y Z पांच फ्रेंड है, we x तथा जेड आम पसंद करते हैं, डब्ल्यू एक्स तथा वाई सेब पसंद करते हैं, वी डब्ल्यू तथा जेड अमरूद। मतलब ये तो आपके में रीजनिंग दे दी अच्छी खासी, मतलब बैंक वाला क्वेश्चन है। आप इसको अगर जो करेंगे तो नंबर चाहिए तो आप करेंगे। पहले तो इसके लिए हमें वैसे ही टेबल बनानी पड़ेगी, जितने फ्रूट हैं उनके नाम लिख लेते हैं। आम, उसके बाद क्या है सेब, उसके बाद क्या है हमारा अमरूद, अमरूद, ठीक है। उसके बाद है हमारा केला, फिर उसके बाद है संतरा, और संतरे के बाद है, ऊपर लिख देता हूँ चीकू। ठीक है, अब हमें पता है वी, फ्रेंडों के नाम लिख लेते हैं, वी डब्ल्यू एक्स वाई और जेड। ठीक है, अब हमें क्या करना है, अब हमें ये करना है कि इनको किसको क्या पसंद है पहले ये तो देख लें। ठीक है, इधर ही इधर ही एक टेबल बना देता हूँ मैं, दोनों हो जाएंगे कवर। ठीक है, चलिए शुरू कर देते हैं। इसने बोला है we x तथा जेड को आम पसंद है। आम किसको होता है? We x और जेड को। उसके बाद देख लेते हैं वी डब्ल्यू जेड को अमरूद पसंद है, वी डब्ल्यू और जेड को अमरूद पसंद है। उसके बाद देख लेते हैं डब्ल्यू एक्स जेड को केला पसंद है, डब्ल्यू एक्स और जेड को केला भी पसंद है भाई साहब। वी तथा वाई संतरा, वी वी और वाई को है संतरा, डब्ल्यू वाई तथा जेड चीकू, डब्ल्यू वाई और जेड को है चीकू पसंद है। एक्स कौन से फल पसंद करता है? आ गया ना इतना घुमा फिरा के जरा सा सवाल। एक्स करता है आम और अमरूद को, आम और केला को, सॉरी आम केला और एक और कहीं पे मिसिंग है इसमें, ऑप्शन तीन तीन दिए हुए हैं। अब डायरेक्ट मैं इसको क्वेश्चन से ही कर लेता हूँ। इसने पूछा है एक्स का, एक्स यहाँ पे दिया है, एक्स को क्या पसंद है? आम। आम इसमें है, आम इसमें है, इसमें आम नहीं है, ये भी नहीं है ऑप्शन, ये भी नहीं है ऑप्शन। ठीक है, और एक्स इसमें दिया है, सेब भी पसंद है उसको, सेब इसमें है, इसमें नहीं है। ख़त्म करो, ये आंसर लगाओ और आगे करो। चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन जो है, दिए गए शब्दों में से कौन सा कोरस्पॉन्डिंग अक्षर से नहीं बनाया जा सकता? मैंने बताया था पहले इसको ध्यान से देखेंगे, C O R R E S P O N D I N G. फिर इनको ऑप्शंस को एक बार ध्यान से देखेंगे तो आपको यू दिख गया, इसमें यू नहीं है, आंसर आ जाएगा, ज़्यादा छांटने की ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ेगी। एक व्यक्ति में, एक पंक्ति में पांच मकान पी ये सब दिए हुए हैं, सी पी के दाईं तरफ है, बी डी के दाईं है, और ये बीच में कौन सा मकान है? बहुत ही आसान सा सवाल। हम मकान को लगाना शुरू कर देते हैं डायरेक्ट। पी बी के दाईं तरफ है, पी जो है बी बी के दाईं तरफ है, ठीक है, ये कह रहा है। टी के बाईं ओर है, ये भी बोल दिया। टी जो है टी के ये बाईं ओर है। अब ये नहीं बताया कि इनके बीच में है टी या कहाँ पे, मैं टी इधर रख दे रहा हूँ। सी पी के दाईं तरफ है, सी जो है वो पी के, सी पी के दाईं तरफ है, दाईं तरफ सी हो गया, ठीक है। बी डी के दाईं ओर है, बी जो है वो डी के दाईं ओर आ गया। बीच में कौन सा मकान है? गुड। अब इसमें हमें टी का कंफ्यूजन है, वो क्लियर कर लेते हैं। पी बी के दाईं ओर है, पी जो है, पी जो है बी के दाईं ओर है, क्लियर। टी के बाईं ओर है, और है, और टी के बाईं ओर है, यानी कि जहां टी है टी के बाईं ओर है ये। पी बी के दाईं तरफ और टी के बाईं ओर है। ये जो पी है ना, ये पी ही है, यहाँ पे टी है। क्लियर हो गया? अब क्लियर हो जाएगा। पी बी के दाईं ओर है और टी के बाईं ओर है। पी की बात चल रही है, पी बी इसके दाईं है, इसके बाएं है, तो यहाँ पे टी आ जाएगा। सी पी के दाईं तरफ है, जो सी है वो पी के दाईं तरफ है, ये भी बोल दिया इन्होंने। अब सी जो है पी के दाईं तरफ है, तो अब ये सी कहीं पे भी हो सकता है, सी यहाँ पे भी हो सकता है, यहाँ पे भी हो सकता है। तो हम एक जगह कहीं पे भी लिख लेते हैं, हमें मिडिल बताना है, मिडिल में कौन सा। अगर जो यहाँ पे भी होगा, यहाँ पे भी होगा, तो भी मिडिल में पी ही रहेगा। और बी डी के दाईं तरफ है तो क्लियर है ही, तो आंसर जो है हमारा पी है, पी राइट आंसर। नेक्स्ट देख लेते हैं। एक व्यक्ति 60 मीटर ऊंचे खंभे पर चढ़ता है और एक मिनट में 5 मीटर चढ़कर फिर 4 मीटर नीचे खिसक जाता है, वह कितने मिनट में खंभे के शीर्ष पर चढ़ेगा? बहुत ही आसान सवाल है, थोड़ा ट्रिकी है, मैथ का क्वेश्चन है ये। चलो डायरेक्ट खत्म कर देते हैं इसको। 60 मीटर का खंभा है, 60 मीटर का इफेक्टिव एक मिनट, एक मिनट में कितना चल रहा है वो? 5 मीटर चढ़ता है और 4 मीटर खिसकता है, is equal to 1 metre चढ़ा एक मिनट में, ठीक है। तो जो ये चढ़ने वाली मिनट है ना इसकी, ये इसको हम सीधे सीधे क्या करेंगे, इसमें से पहले ही बचा के रख लेते हैं। 5 मीटर घटा के रख लेंगे, 55 मीटर आ जाएगा। 55 मीटर चढ़ने के लिए उसे कितना मिनट लगेगी? 55 मिनट लगेगी, ठीक है। जो ये आखिरी मिनट होगी उसमें वो क्या करेगा, वो 5 मीटर चढ़ेगा। जब वो ऊपर चढ़ गया यार, सवाल उसने हमसे क्या पूछा, यहाँ तक चढ़ने में कितना टाइम लगा, उसके बाद खिसके गिरे कुछ भी हो जाए, यहाँ तक तो चढ़ गया ना वो, रीच, रीच हो गया सीधे सीधे 55 प्लस वही is equal to 56 minute, खत्म क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट, प्राथमिक विद्यालय के बच्चों के लिए किस प्रकार की शिक्षा अधिक वंशनीय है? किस प्रकार की शिक्षा, जो प्राइमरी स्टूडेंट होते हैं, छोटे बच्चे होते हैं, प्राइमरी मतलब जो प्राथमिक शिक्षा होती है उसमें बच्चों को किस तरीके से पढ़ाया जाना चाहिए? शाब्दिक, ठीक है, या चित्रीय, शाब्दिक तथा चित्रीय, वास्तविक जीवन के अनुभव। यार वो कहाँ से वास्तविक जीवन अनुभव करेंगे? ये दोनों हो सकते हैं, ये दोनों कंबाइन दे दिए तो ये आंसर जो है हमारा सी राइट है। छात्र के किस व्यवहार के को अधिक गंभीर समझना चाहिए? कक्षा में शिक्षण कला में बातें करना, सॉरी कक्षा में शिक्षण काल में बातें करना, जब पढ़ा रहे हैं मास्टर वो बातें कर रहा है, ध्यान देना चाहिए, ठीक है। बहुद्य अन्य छात्रों को धक्का देना, ये भी ठीक है, ये भी ध्यान देना चाहिए। कक्षा में बहुत प्रश्न करता है, ये तो बिल्कुल लॉजिक नहीं बन रहा। अलग अलग सा रहता है, ये जो है बिल्कुल राइट आंसर है। देखिए बच्चा ये कर रहा है तो उसको डांट के कक्षा में काल में बातें कर रहा है तो मतलब कोई और भी रीज़न हो सकता है, कोई लॉजिकल बात कर रखा कर सकता हो सकता है वो पढ़ाई से रिलेटेड कर सक कर रहा हो, या बहुधा अन्य छात्रों को धक्का मारना, बेहुदा तरीके से किसी को धक्का मारना, ये तो बिल्कुल एक वैलिड पॉइंट है। बट इसमें झगड़ा लड़ाई गलती कुछ भी हो सकता है। बट ये जो रीज़न है ना डी, ये एक वैलिड रीज़न है, अलग अलग से रहता है, क्या पता वो मेंटली डिस्टर्ब हो, बच्चे को सबसे ज़्यादा क्या है काउंसलिंग की उन सब चीज़ों की जरूरत होती है, तो हमें उसको ये वाला पॉइंट जो है इसमें राइट आंसर आएगा फोर्टी। आज एक पिता की आयु उसके पुत्र की आयु से चार गुना है। पहले भी मैं ऐसे क्वेश्चन करा चुका हूँ, करना कुछ नहीं है, वैसे ही करना है बिल्कुल इजी तरीके से। आज जो है टुडे में बात करते हैं सन एंड फादर। आज पुत्र की सॉरी आज पिता की आयु उसके पुत्र की आयु से चार गुना है, चार गुना है फादर, ठीक है। दस वर्ष पहले पिता की आयु, दस वर्ष पहले, दस वर्ष पहले पहुंच गए हम, पुत्र की आयु से चौदह गुना थी, सीधे सीधे कितनी थी, चौदह गुना थी। तो आज पिता पुत्र की आयु का योग पैंसठ है, ये भी बता दिया इन्होंने। तो आज जो है son plus father is equal to sixty five, current में ये एज है उनकी। तो आगे बताना है तो पिता पुत्र की वर्तमान आयु क्रम से है। अरे वाह, कितना इतनी लंबी कहानी बता के इसने कह दिया कि लो जाओ आंसर ढूंढ लो। आज उनकी आयु पैंसठ है, किसका योग पैंसठ हो रहा है, सबसे पहले वो चेक करो। चार और एक पाँच, चार और एक पाँच, लो आठ और दो दस, लो जी ये तो जीरो आ गई लास्ट में, जीरो, ओ हो हो, तीन और दो पाँच और एक छः, सिक्सटी फाइव। कुछ करो ही मत, सवाल का हल हो गया। अब ये है, इसको सॉल्व करना है क्वेश्चन को। इसमें बोल रहे हैं कि जी समीकरण का बाईस आएगा, सीधे सीधे कुछ नहीं, कैलकुलेशन शार्प करो। मैंने कर रखा है इसको सॉल्व पहले, मैं इसलिए आपको बता दे रहा हूँ। सी इसमें राइट आंसर है। हम क्या करेंगे इसमें, सबसे पहले जो मेथड होता है वो यही करेंगे कि इसको सिंपली फॉर्म में लिखेंगे, ठीक है, और कुछ नहीं करेंगे, सिंपलाइज करेंगे क्वेश्चन को। दूनी सोलह, चौबीस, पंद्रह, बारह, धीरे धीरे क्वेश्चन को करते चलेंगे। चौबीस, यहाँ कितना बचेगा, तीन, माइनस तीन बचेगा ना इन दोनों का करके, बाईस आंसर। ऐसे करके सोल्व करना है, शार्प कैलकुलेशन करनी है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। निम्नलिखित अक्षर क्रम में से क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या आएगा, प्रश्नवाचक चिन्ह की जगह पे क्या आएगा। A Z B C Y D, बिल्कुल सीरीज फॉलो करो। A B C, C D E, E F G, G आएगा, ठीक है, यानी कि एक एक करके चल रहा है। जेड यहाँ पे है वाई जेड, देख रहे हैं Y Z X Y Z, ठीक है। तो W X Y Z U V W X, तो जी के बाद क्या आएगा? W B C D E F G H G W H G W H, C जो है राइट आंसर हो जाएगा। ठीक, कोई भी किसी भी टॉपिक से रिलेटेड कोई क्वेश्चन अगर समझ में ना आया हो तो आप कमेंट सेक्शन में बता दें, आपको उसका सॉल्यूशन या जैसे भी करके उसकी कोई ना कोई वीडियो पर्टिकुलर प्रोवाइड करा दी जाएगी। Thank you for watching, please subscribe और शेयर भी कीजिए प्लीज़। Thank you.